कैसे हैं friends आप लोग आज हम लोग Constitution को समझने की जिसा में एक नया कदम आगे बढ़ाने जा रहे हैं आज हम लोग समझेंगे ordinance क्या होता है आज हम इसे समझने की process करेंगे अमोमन राज्य के तीन आंग होते हैं legislature जिसे विधाईका कहते हैं executive जिसे कालिय पालिका कहा जाता है और जदिसरी जिसे नयाय पालिका कहते हैं जहां विधाईका का काम है कानून बनाना वहीं executive का काम है उस कानून को execute करना वहीं नयाय पालिका क्या करती है कानून के क्रियान वयन में हुए विवादों का निप्टारा करती है किसी भी देश में जो एक Rule of Law के Framework में कारी करता है अर्थात जहां देश कानूनों के आधार पर चलाया जाता है हमारे देश में जैसे Constitution एक सर्वोच्च संस्ता है सर्वोच्च विली है जिसके अंतरगत हमारे देश का संचानन देश का क्रियानवयन होता है जिसके कारियों का निक्टारा किया जाता है अब इसे समझने के लिए हमारे संविधान में दो भाग दिये गया है भाग पार्च पार्ट फाइफ जैसे दा यूनियन कहा गया है इसके अंतरगत आर्टिकल बावन से एक से क्या बनाते हैं वहीं पार्ट फिक्स में राज्य का जिक्र किया गया है अब आप जैसा की देख सकते हैं आर्टिकल पांच में पांच चैप्टर दिये गया है और आर्टिकल 6 में 6 चैप्टर है अब आप देख सकते हैं जिसमें 52 से 78 और यहां 153 से 166 ये दोनों ही आर्टिकल एक्जीक्यूटिव को कवर करते हैं इसके बाद का जो आर्टिकल है वह संसद और राज विधाईका के बारे में जिक्र करता है इसके बाद का जो आर्टिकल 123 है और 213 ये दोनों ही विधाई सक्तियों के बारे में जिक्र करते हैं जो कि President और Governor को दिया गया है सवाल यह उठता है कि आखिर यह विधाई सकती एक कारिपालिका को क्यों सौपा गया इसी ही समझने का प्रयास करते हैं क्योंकि आज हम लोगों का मोटो ही Article 123 और 213 को बिलकुल ही Deep में समझना है और Constitution के Language में समझना है ताकि कोई भी गलती का कोई स्कूप न पहे जाएगा समस्ते हैं कि सबसे पहले Act बनता कैसे है आखिर कोई भी बिल Act कैसे बनता है Article 79 जैसा कि आप देख रहे हैं इसके अंदर जिक्र किया गया है कि हमारे देश में Parliament किसको कहेंगे संसब किसको कहेंगे संसब के अंतरगत तीन संस्था को रखा गया है लोग सभा राज्य सभा और प्रेजिजेंट ऑफ इंडिया इस तीन संस्था को रखा गया है अब आप जैसा कि देखते हैं कि किसी भी बिल को इंट्रोड्यूस करने के बाद कोई भी बिल जैसे ओर्डिनरी बिल है जो आइटिक्र एक साथ के अंतरगत दिया गया है तो इसे Bill को जब हम introduce करते हैं या तो लोगसभा या राज्यसभा में अब इन लोगों से पास होने के बाद इस Bill को President के पास भेया जाता है यदि इस Bill को President दोरा Assent दे दिया जाता है Article 111 के According तब एक बिल जो है वह एक्ट में कनवर्ट हो जाता है और वह पूरी तरीके से प्रभावी माना जाता है और डिनेंस को पास करने के लिए जो पावर दिये गया है यह पावर प्रेजिडेंट ओफ इंडिया के पास है और गवर्नर के पास है जैसा कि आपने पहले भी देखा है अब इस पावर को समझते हैं कि यह पावर दरसल है क्या आर्टिकल 123-1 में क्या का जाता है चाह देखते हैं इसक्तम बिल्कुल डीटेल में पढ़ने की कोसिस करेंगे इफ एट एनी टाइम किसी भी समय एक्सेप्ट वेन बोथ हाउसेस ऑफ पार्लियामेंट आर इंस्टेशन यानि कि जब लोकसभा और राज्यसभा दोनों ही सत्र में हों सत्र में हों उस परिस्थिती को इसका मतलब या तो यह दोनों ही सत्र में ना हों या दोनों में से कोई एक सत्र में हों तो वैसे कंडिशन में क्या होगा कि एक विधाई प्रत्ριा के द्वारा तो कानून नहीं बनाया जा सक्ता है तो वैसे case में ही एक ordinance को pass करने की जरूरत आन पड़ेगी तो पहला condition ये है कि जब कोई भी सत्तर में ना हो दोनों सदन या कोई एक सदन सत्तर में हो तत पस्चार यदि President is satisfied इसका मतलब क्या है President कोई भी कारियन अपनी मर्जी से तो नहीं करेगा this means this is not the discretionary power of the President President के दिस्टिस्पाइ है that the circumstances exist which render it necessary for him to take immediate action तो वैसे condition में एक ordinance को pass किया जा सकेगा लेकिन अब question ये उठता है कि President यानि कि Council of Minister के द्वारा जो कहा गया जो recommendation हुआ और उसे President ने एसेंट दिया अपना और ordinance को pass किया तो Council of Minister के द्वारा दिया गया जो recommendation है या राय है जिसके आधार पर ordinance को pass किया जाना है तो ये क्या सच है कि circumstances exist हो चुके है अब क्या ये justiciable है कि इस दौरा जो ordinance निर्मित हुआ अब ये समझने की बात है कि और डिलेर को क्या हम किसी भी कोट में चैलेज कर सकते हैं इसके तहब जब चौदा राश्च्रिय बैंकों का इंदिरा जांधी ने राश्च्रिय करन किया यानि एक्टिजीशन करके इसे नेस्नलाइज कर दिया तो वैसे केस में आर्टी कूपर 1970 में केस चला सुप्रीम कोट के अंदर आर्टी कूपर वर्सेस यूनियन ऑफ इंदिया इसमें सुप्रीम कोट ने डिसीजन दिया कि जो डिसीजन है प्रेजिडेंट का जो डिसीजन है डेट कैन बी चैलेज़ ओन टू ग्राउंड पहला ग्राउंड किया होगा कि इमेडियेट एक्शन जो लिया गया है वाज न Stuart required और दूसरा सुप्रीम कोट ने कहा कि दूसरा ग्राउंड होगा कि इस जो कानून को लाया गया है इसे discussion को बाइपास करने के लिए लाया गया है ताकि या किसी भी सद्धन में इसके उपर discussion या debate ना हो सके तो ये दोनों की चीज के आधार इन दोनों के आधार पर आप प्रेजिडेंट के decision को आप challenge कर सकते हैं तो इसके बाद ही इंदरा गांधी ने जैसा कि आप जानते हैं 1975 में 38th constitutional amendment के द्वारा क्या किया 123.4 और 213.4 को insert कर दिया और इसमें कहा गया कि प्रेजिडेंट का decision जो है वह क्या है जस्तिसियेबल नहीं है और किसी भी आधार पर किसी भी कोट में इसे challenge नहीं किया जा सकता है उसके बाद आपको जैसा पता है कि 1978 में मुरारजी देशाई की सरकार ने 44th constitutional amendment के द्वारा इन दोनों ही articles को repeal कर दिया हटा दिया और इसके बाद से एक stated fact यह है कि जो ordinance है प्रेजिजेंट का जो decision है वह जस्तिसियेबल है तथा इसे किसी भी कोर्ट में या सुना जा सकता है इसके against जो है इन दो आधारों पर claim किया जा सकता है तो इसे यह समझने आता है कि ओर्डिनेंस इस जस्टिसियेबल ना हम आर्टिकूल 123 को देखते है इसमें क्या कहता है एन ओर्डिनेंस प्रमल्गेटेड अंडर इस आर्टिक्ल्स एलहब दसें फोर्ड एंडिफेक्ट अन एक्ट और्लियामेंट यह ओर्डिनेंस उस छेत्र में उसी तरीके से कैसे खत्म होगा या कब खत्म होगा तो पहला कंडिशन है कि 6 वीक यदि एक्सपायर हो गया आज जैसे पास हुआ बिल ओर्डिनेंस आज अगर प्रथ्यापित किया जाता है प्रमल्गेट किया जाता है तो यहां से 6 वीक के बाद अगर 6 वीक के अंदर इसे दोनों ही हाउ हो जाएगा और उसके बाद आप जैसा कि देख सकते हैं कि 6 वीक के अंदर आपको इसे क्या करना पड़ेगा एसेंट दोनों ही हाउसे से लेना पड़ेगा इसका मतलब यह है कि इसकी मैक्सिमम किसी भी ओर्डिनेंस की इससे एक इंफेरेंस निकाला जा सकता है कि किसी भी कि मैक्सिमम वैलिडिटी क्या होगी इसिक्स मन्स प्लस सिक्स वेक्स यह सिक्स मन्स क्यूं है क्योंकि आर्टिकल 85-1 में कहा गया है कि कि किसी भी दो सत्र के बीच मैक्सिमम छे महीने का गैप हो जगता है तो अगर माल लिया जाए दो नों हाउसे एक साथ बैठे हैं जब ञेरे-इसेंबल हो रहे हैं उसके बीच मैक्सिमम का गया हो जगता है कि भी देख सकते हैं कि ये six weeks कब जोड़ा जाएगा जब last जो दूसरा सदन होगा suppose कि दोनों ही सदन different dates में बैठते हैं तो जो दूसरा सदन जिस date में बैठेगा वहां से six weeks का समय इनके लिए required होगा अगला condition इसमें दिया गया है if before the expiration of that period resolutions disapproving it यानि कि दोनों ही houses के द्वारा यदि ऐसे प्रस्ताव को पास कर दिया जाए जो इसे disapprove करते हैं ऐसे ordinance को तो यह ordinance अपने आप खत्म हो जाएगा और टीस्टी कंडिशन जिस आर्टिकल 2 सब क्लाउजस बी में दिया गया है कि प्रेजिडेंट जब चाहे इस ordinance को विड्रॉप कर सकता है इसके बाद 123 में देखते हैं कि if and so far as an ordinance under this article makes any provision which parliament would not under this constitution be competent to enact itself be void इसका मतलब कि केंदर सरकार union list और concurrent list इन दोनों list के subject पर यदी बनाती है तो यह valid होगा otherwise इसे void कर दिया जाएगा यह अर्थात इसके jurisdiction के बारे में बताती है अब इसके बाद हम comparison करने चाहेंगे कि डोनों हम जो प्रेजिजेंट का अभी तक हम ने देखा कि union के पास क्या क्या पावर है प्रेजिजेंट के पास legislative powers क्या क्या है अब similarly हम देखिने कि governor के पास क्या पावर है state में प्रामल्गेट करने के लिए एक ordinance को अब हम comparison करते हैं और यह बहुत easy होगा और यह effective study होती है किसी भी चीज़ को समझने के लिए अब ज़रा देखते है if at any time जैसे कि आप article 123 में देख चुके हैं कि condition कब यह है कब जारी कब ordinance को प्रख्यापित किया जाएगा और क्या condition होगा अब similarly आप जब 213 में देखेंगे तो governor के पास same condition है बस यहाँ आप देखें कि यह condition है यूनी केमरल की जहां एक ही है विधान सभाय केवल विधान सभाय एक सदन है तो यूनी केमरल जो format है वहाँ पर केवल जब legislative assembly of a state is in session रहेगा तब नहीं होगा और वहीं अगर bicameral है means bicameral means जहां विधान सभा भी है और विधान परिशाद भी है यह कहां कहां है यह six states में है कहां यूपी बिहार करनाटक महाराश्ट्रा आंध्रप्रदेश और तेलांगना यह six state में विधान परिशद है तो जहां वाइक अंगल है वहां जब दोनों ही sitting में नहीं होंगे सत्र में नहीं होंगे तो वैसे condition में गवर्नर प्रामलगेट कर सकेगा लेकिन यहां तीन कंडिशन है ऐसे में यहां तीन कंडिशन बताया गया है कि गवर्नर इन तीन कंडिशन में ओर्डिनेंस को प्रामलगेट नहीं करेगा जब उसे लगे कि राश्ट्रपती का previous sanction प्रीवियस अनुमती पूर्व अनुमती लेना जरूरी हो दूसरा जब राश्ट्रपती जब गवर्नर को यह महसूस हो कि राश्ट्रपती का consideration लेना आवस्चक है तो वैसे कंडिशन में उस ओर्डिनेंस को पास नहीं करेगा तीसरा कंडिशन यह बनता है कि जब वैसा बिल यह वैसा ओर्डिनेंस जो अगर राश् पास नहीं करेगा यानि उस ओर्डिनेंस को गवर्नर पास नहीं करेगा तीन कंडिशन आर्टिकल 213 में गवर्नर के अंदर जोड़ा गया है यह जो चेक्स हैं यह तीन चेक है इसके बाद हम देखते हैं कि आर्टिकल 123 और 213 के clauses 2 में सेम कंडिशन है इसके बाद आर्टिकल 213 में जाते हैं तो यहाँ पे जैसे की यूनियन लिस्ट और कॉनकरेंट लिस्ट पर था उसी तरीके से स्टेट जो है स्टेट लिस्ट पर बना सकता है हाँ इसके साथ एक प्रवाइडेड एक दिया गया है जिसमें कहा गया है कि अगर स्टेट लिस्ट से बाहर अगर कुछ नियम या ओर्डिनेल्स लाना चाहती है सरकार राज्य सरकार तो वैसे केश में राज्य सरकार को करना क्या होगा कि राश्ट्रपती से सबसे पहले अनुमती लेना होगा यदि राश्ट्रपती ने एस्सेंट दे दिया है तो वह ओर्डिनेल्स जो है वैलिड होगा बस यही 123-4 और 2134 इसके बारे में मैंने पहले ही बता दिया है कि 38th constitutional amendment के द्वारा इसे add किया गया था लेकिन 44th constitutional amendment के द्वारा इसे हटा दिया जब सत्र जो है दोनों ही सत्र लोकसभा या राज्यसभा दोनों सत्र में ना है एक साथ और यहां पर विधान सभा अथ्वा विधान सभा या विधान परिशद एक साथ सत्र में ना हो उस condition में लाया जा सकता है circumstances क्या है जब President को यह महसूस हो जाए कि यह ऐसे condition necessary हो गई है वैसे case में और यहां तीन condition जैसा कि मैंने आपको तीन cases बता दिये है उसके बाद क्या यह discretionary power है नहीं justiciable है yes validity आपको पहले ही बता यह जा चुका है six weeks inference to total validity कितनी हो जाएगी six months plus six weeks उसके बाद आपको अगला बता ही दिया गया है कि जब दोनों ही सदन यानि लोकसभा राज्यसभा दोनों ही इसके इसे disapprove कर दें और तीसरा है कि प्रेसिडेंट जब जाहे कि इसे हटा सकता है और jurisdiction इसका आपको मैंने बता दिया union list concurrent list और यहां state list यह है ordinance के बारे में पूरी जानकारी है thank you